हेलो स्टूडेंट्स, देखिए हम लोग चल रहे हैं। एक्चुअली क्लास सिक्स से लेके एट तक में आपको ये क्वेश्चंस मिलेंगे। थोड़ा जानकारी इसमें चाहिए था, बाकी आप तो जान सकते हैं, लेकिन फिर भी हम लोग चलते हैं। देखिए, what number should be added to minus one to get five by seven. Second है what number should be added to minus five eight by eight to get minus three by two. Questions हैं, दोनों को हम लोग इसको बनाएंगे बहुत ईजी वे में, कोई टेक्निक नहीं है, जो हमारा रूल है बेसिक उसी पर हम लोग चलेंगे। इसके बाद सब्ट्रैक्टेड में भी हम लोग अगला वीडियो बनाएंगे। तो फर्स्ट को यदि हम लोग करेंगे तो चूंकि देखिए आप क्लास में हैं, आपको ये फुल मार्क्स लेना है, मिनिमम टू मार्क्स का रहेगा, तो कैसे बनाएंगे? तो बोलता है कि what number should be added to this. बात समझिए, मान लिया यदि आपके पास कोई नंबर है, सपोज करिए हम बोल रहे हैं कि फाइव है, तो what should be added to five, what should be added to five, तो फाइव पहले हो गया, देन एडेड, सो दैट ये नंबर पता नहीं है, टू गेट मान लिया सेवन, ठीक है। What number should be added to five to get seven. इससे क्या पता चलता है, यदि फाइव में आप कितना ऐड करेंगे तो सेवन आएगा। तो यहाँ से यदि आप देख रहे हैं तो यहाँ पे टू हो रहा है, तो ये चीज़ क्या पर डिपेंड करता है, ये चीज़ आपको कैसे आ रहा है, ये माइनस ये, ये सम है, चूँकि जब कोई चीज़ ऐड करते हैं तो उसका सम मिलता है, तो ये सम है, सम में से जो गिवन नंबर है ये यदि माइनस कर देंगे तो हमारा ये निकलेगा, ये हमारा है। लेकिन यदि इसमें हम बनाना चाहेंगे तो लेट द रिक्वायर्ड नंबर हम लिखेंगे, let the number is equal to x, therefore आपको क्या हो गया, what should be added to that is minus one, ठीक है, plus x is equal to five by seven. चूँकि देखिए ये प्लस चूँकि ऐड करना है तो दोनों में से किसी को भी आगे रखेंगे बहुत फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये हो गया, दिस इम्प्लाइज आप सीधे सीधे लिखेंगे x is equal to five by seven, ये उस साइड जो जाएगा तो ये plus one, that is LCM लेंगे सेवन, ये five plus seven that is हो गया twelve by seven, that means required number is twelve by seven. इसको यदि आप ऐसे यदि देखना चाहेंगे सिंपली तो क्या होगा, ये आपको ये देखते तो यहाँ पर क्या था, ये सम था, ये सम था, sum minus given number that is minus minus plus हो जाता है, यही आता। सेकंड की बात करें तो उसमें होगा let the number is equal to x, therefore यहाँ पे क्या होगा, added to minus five by eight that is minus five by eight plus x that is equal to minus three by two. This implies आप करेंगे ये x इज इक्वल टू हो जाएगा minus three by two and इस साइड जब ये जाएगा हो जाएगा प्लस फाइव बाई एट, ये हो गया। दैट इज जब इसको आगे करेंगे आप इक्वल टू इसका एलसीएम लेंगे तो एट आएगा आपको, two four are eight, four three are minus twelve, then five, ये हो जाएगा आपको माइनस सेवन बाई एट। यदि बेसिक चीज़ आपको नहीं पता है तो और वीडियोज़ आप देख लेंगे, वो क्लियर हो जाएगा।